वेल्कम गाइज जैसरी टेक्निकल क्लासेज में आपका स्वागत है अपना टोपिक चलेगा आज का डाइमेंड्स रिंग इंजिनिरिंग ड्राइंग अपना लोगडाउन इस्पिसल क्लासों के तहर चल रहा है और उसमें अपने पहले अधन किया कि ड्राइंग के कौन-कौन से इंस्ट्रुमेंट है फिर अपने पढ़ा कि लाइने इंजिनिरिंग लाइनस क्वान कौन सी है फिर टोपिक था अपना 1500 और नंमबर्स आपके लैटरल और नंबर्स अंपने अपना टोपिक है डाइमेंड्स ड्राइंग के अंधर जैसे कि length है width है height है diameter वगेरा यह जितने भी parameter है ना इन सभी parameters को show करने के लिए ड्राइंग के अंदर इनको canvas करके दिखाने के लिए जो अपने को जो तरीका है वो तरीका ही अपना कहलाता है Dimensioning क्या क्या लाते हैं? Dimensioning Dimension का जाब सीधा सा मतलब यह था Dimension का मतलब हो गया Vimankan, हिंदी में इसको बोलेंगे है अपन Vimankan, मतलब Vim让on का Ankan To represent the dimension ठीक है? तो VIMA कौन कौन सी है? VIMA मतलब dimension क्या है अपनी VIMA होती है अपनी जैसे length भी VIMA है चोड़ाई भी विमा है, उचाई भी विमा है, डायमेटर व्यास भी विमा है, तिरिजा भी विमा है, ठीक ना, इस प्रकार से बहुत सारी अपने विमाई होती है और इसके अलावा जैसे कई जिगा अपने को कुछ चीज़े लिखने भी पड़ती है जैसे पर लिखते है old dimension r in mm तो इन सब चीजों को दर्साने का जो तरीका है इनको अपन जिस माध्यम से दर्साते हैं जिस तरीके से दर्साते हैं वो तरीका ही आपका क्या कहलाता है dimensioning कहलाता है ठीक है गाइस dimensioning जो है आपकी basically दो प्रकार की होती है कितने प्रकार की होती है दो प्रकार की पहली है आपकी size dimensioning ठीक है और दूसरी है आपकी location dimensioning Location Dimensioning जो है इसको हम बोलते हैं कभी-कभी Datum Dimensioning और जो Size Dimensioning है इसी का दूसरा नाम है Functional Dimensioning अब यह जो Dimensioning के मैंने आपको दो प्रकार बता दिये Size Dimensioning और Location Dimensioning यह क्या चीज़े हैं आपकी इनको मैं आपको थोड़ा सा डिसकस यहां पर मैं कर देता हूँ तो इसमें क्या है Guys कि जैसे आपके पास में जो Drawing है Drawing के अंदर जैसे उसकी Length हो गई Size Dimensioning की बात कर रहा हूं मैं पहले जैसे उसकी Length हो गई Length को दरसाना है ना Drawing के अंदर लंबाई को दरसाना उसकी चोड़ाई को दरसाना उसकी Height को दरसाना उसके व्यास को दरसाना तिरजा को दरसाना इन सब चीजों को रिप्रेजेंट करना द्राइंग के अंदर इन सब चीजों को जब आपन रिप्रेजेंट करते हैं तो वो अपने size dimensioning में आता है और इसी का दूसरे नाम में functional dimensioning ठीक है second है अपना location dimensioning या datum dimensioning इसमें क्या होता है इस वाली second number के जो dimensioning है location dimensioning में क्या होता है कि आपके object के अंदर dimensioning के तो location dimensioning या datum dimensioning जो है ये drawing के अंदर जो constructional जो अपना detail होता है construction जो detail है उसको show करने के लिए उसको दरसाने के लिए उसको प्रतिशित करने के लिए काम में आपकी आती है ठीक है guys ठीक है guys तो functional और non-functional का जो अपना इधर है ये मैंने एक object बनाया हुआ है इसमें आप देख सकते हो कि functional और non-functional किस तरीके से show किया जा रहा है ठीक है ठीक है guys next में अपना dimensioning trams dimensioning में कौन कौन सी trams आपकी काम में आती है ठीक है तो इसके लिए मैं आपको बताता हूँ एक इसके अंदर होता है extension line ठीक है एक होता है इसमें dimension line एक होता है इसी तरीके से arrowhead और एक होता है आपका leader बोल दो या फिर इसको pointer line ठीक है guys तो dimensioning trams के अंदर basically चार ही आती है extension line, dimension line, arrowhead और leader या pointer line ठीक है यहाँ पे एक figure बनाए होआ है इस figure के माजन से मैं आपको ये अच्छे से समझा पाऊंगा ठीक है तो देखें आप ये मेरे पास में एक object है ठीक इस object की यहां से लेकर के यहां तक की कुछ ना कुछ लंबाई है मान लो की लंबाई L है ठीक है यहाँ पर इसकी जो चोड़ाई है वो B है और यहाँ वाली जो height है तो यह height और यह height इससी है ठीक इसमें एक hole दिया गया है और hole जो है hole का diameter है आपका कितना 10 mm hole का diameter कितना है 10 mm ठीक है guys तो अब जैसे कि यहां से यहां तक कि जो लंबाई थी इस लंबाई को दरसाने के लिए मैंने क्या किया हूँ है यहां पर यह line खेची है इस तरीके से ठीक है तो अब देखिए मैं इसको आपको एक अलग से बताता हूँ सबसे पहली चीज आ रहे है कि एक्स्टेंसल लाइन क्या चीज है तो एक्स्टेंसल लाइन क्या चीज है मैं वो show करूँ, दर्सा हूँ, और उसको दर्सा नहीं तो diamonds निंग है, तो मैं क्या करूँगा, जैसे लंबाई यहां से ले करके यहां तक की है, L, मानलिया की लंबाई कितनी है, इसकी L, तो मैं क्या करूँगा, यहां पर एक gap इस तरीके से दूँगा, gap दे करके और आगे यूखेस दूँगा, यहां पर क्या करूँगा, यह भी सीधा ले कि आऊँगा, इस तरीके से, ठीक है, और देखो, यहां की मैं इस formation की ही बात कर रहा हूँ, यह जो formation है न, यह जो बनावट है, इसकी बात कर रहा हूँ, और फिर यह जो line बनाई है मैंने, यह line, यह line ही मेरी कहलाती है, कौन सी line, extension line कहलाती है यह मेरी, extension line, हिंदी में इसको बोलते है, विस्तार रेखा, क्या बोलेंगे, विस्तार रेखा, यह जो विस्तार रेखा है, यह एक तरीके से stop line है, कि भई, आपकी जो length है, यहाँ से यहाँ तक की है, ठीक है, तो यहाँ पर इस figure में, इस object में मैं बात करूँ, तो यह और यह मेरी क्या है, यह मेरी extension line है, ठीक है, इसके अंदर एक चीज़ ध्यान रखने चीए आपको, कि extension line के अंदर, यह जो out line से लेकर के और यह जो extension line स्टार्ट हो रही है न, यह जो gap है आपका, यह जो छोटा से gap है, यह gap आपको minimum से minimum एक mm तो रखना ही रखना है, minimum है, कितना रखेंगे, वन mm, एक mm, और यह जो extension line जो है, इस extension line की जो length है आपकी यह वाली length, यह आप ले लीजिए, कितनी approximate में, 3 mm तक ले लीजिए आप इसको, ठीक है, तो यह है आपकी extension line, extension line क्या है, इसका जो length, width, anything, कोई भी जो विमा है, उसको show करने के लिए जो दो stop lines बनाई जाती है, वो ही है आपकी extension line, ठीक है, तो यहाँ पिटे को यह भी extension line है, यह भी extension line, यह भी extension line, यह भी extension line और यह भी extension line, तो guys आप समझ गए होंगे कि extension line क्या है, फिर उसके बाद में अपना second है, dimension line, dimension line, dimension line पे सीधी सी बात यह है, कि यह यहाँ से यहाँ तक कि यह जो लंबाई L है ना, यह लंबाई L आपने जहां पर लिखी हुई है, जिस रेखा के उपर लिखी हुई है, वो रेखा ही आपकी क्या है, डाइमेंजन लाइन है, मतलब यह हुआ इसका, कि अगर यह आपके पास में object था, तो इस object में यह पहले तो आपने खहच ली दो extension line, और extension line खीचने के बाद म इस object की यह जो outline है ना, इस outline के बिल्कुल सवानतर इस तरीके से, यह जो रेखा आपने जो खहची, यह रेखा ही आपकी क्या है, यह है आपकी dimension line, इसे हिंदी में बोलते है, विमारेखा, क्या बलेंगे, विमारेखा, यह आपकी विमारेखा है, तो यहाँ पी विमारेखा क top line या extension line थी, यह जो खिची हुए, यह मेरी क्या है, यह यह वाली, यह क्या है मेरी, यह मेरी dimension lines है, ठीक है, तो यह मेरी इस तरीके से होती है, मेरी dimension line, यह dimension line और जो extension line है, यह pointer line भी, यह सारी की सारी जो है, यह हलकी pencil से बनाई जाती है, ठीक है, हलकी pencil से, तो इसके बाद मे फिर नेक्स अपना arrowhead line अगला है आपका arrowhead line तो arrowhead line नहीं है arrowhead ही है क्या वाली है लाइन नहीं है यहाँ पर arrowhead क्या चीज है आपका यह देखे यहाँ पर यह जो तीर के निसान arrowhead तीर सीर्स जो है आपके इन्ही को arrowhead कहते है arrowhead की खासित होती है arrowhead की खासित क्या है वो देखे आप यह इस तरीके से है जैसे माल लो ठीक है यह है arrowhead आपके arrowhead को यूँ fill किया जाता है इस तरीके से इसको पूरे को fill कर दिया जाता है भर दिया जाता है शाई से या pencil से इस तरीके से भर दिया जाता है यह arrowhead है ठीक है यह आपके क्या है एरो हेड है एरो हेड जो है आपके यह एरो हेड की क्या है आपकी यह है आपकी एरो हेड की लंबाई और यह यह एरो हेड की लिए क्या है यह एरो हेड की है आपकी चोड़ाई भी ठीक है तो एरो हेड की लंबाई और चोड़ाई इंपोर्टेंट पूचिजे, arrowhead की लंबाई और चोड़ाई में एक fix अनुपात होता है और वो होता है आपका तीन अनुपात एक, star मार लीजे इस चीज को, कितना होता है, तीन अनुपात एक, ये arrowhead की जो अनुपात है, ये होता है, तीन अनुपात एक, ठीक है गाइस, अच्छा जे, next है point line क्या है, ये space लीजे से मालो, अब यहाँ पर मैं आपको figure में ही समझाता हूँ, इसमें object के अंदर, ये एक circle है, इस circle का diameter कितना है, 10 mm, ठीक है ना, तो 10 mm diameter में, यहाँ पर तो मैंने लिखा नहीं है ना, ये मैंने क्या किया, ये जिसका diameter show करने के लिए, मैंने, ये यहाँ स यहाँ पर लिखी है, ठीक है ना, तो ये यहाँ से ले करके, यहाँ तक ये जो line है ना, ये line, ठीक है, ये line ये line ये आपकी क्या है, leader line है, leader line बोल दो, या फिर इसको क्या बोलते है, दूसरा नाम क्या इसका, pointer line, ठीक है ना, गाइस, तो ये 4 important terms सी, dimensioning के अंदर, आप लोग समझगे होंगे ठीक से, ठीक है, इसके अंदर मैं आपको एक खास बात और बता देता हूँ, कि, जैसे ये आपकी actions line है, यहाँ पर आपको बनाना है arrowhead, ठीक है, फिर arrowhead को fill भी करना होता है इस तरीके से, यहाँ पर ये सी ध्यान रखना, ये बिलकुल यहाँ पर इसका जो point है, वो touchy होना चीए, है ना, ये एकदम accurate position है, अगर आपने you कर दिया ना, इसके थोड़ा सा आगे की तरफ बेज दिया you, तो ये फिर गलत तरीका है, और अगर इससे थोड़ा सा पीछे रख लिया, पीछे रख लिया, तो भी गलत तरीका है, right तरीका क्या है, this one is the right way, ओक के गाइस, ठीक है, अब next दीज है आपकी, कि dimensions को palace करना, palace करना मतलब उनको लिखना, ठीक है ना, तो dimension, dimension, palacing की जो हैं आपके पास में, दो वीदिया है, कितनी वीदिया हैं, two systems हैं, और वो two systems कौन-कौन से हैं आपके, मैं लिख देता हूँ यापे, पहला आपके पास में system ह है, align system, align system, और second आपका system है, unidirectional system, ठीक है, align system को हम हिंदी में बोलते हैं, sun रेख ही है, पद्दिती, ठीक है, और unidirectional system को हम बोलते हैं, एक दिसी है, पद्दिती, guys, आप लोग न, ये विशेश रूप से ये बात ध्यान रखना, engineering drawing का जो paper है आपका, semester में, yearly में, वो पूरा का पूरा English में आता है, और engineering, engineering जो है, चाए आप IT करो, BT करो, polytechnic करो, कुछ भी करो, उसमें क्या है, जब आप industry में जाओगे न, तर, वो आपको English language में ही मिलता है, लेकिन वो English ऐसा नहीं है, कि आप उसको देख करके, जैसे काफी सारे लोग है, ग्रामेंट शेतरों से संबंद रखते हैं, तो वो कि नोर्मल बोलचाल की भासा में आपके आजाता है, ठीक है, तो English से किसी परकार का हवा मत रखिए, है न English को आप EGV में लेजिए, तो Align System और Unit Actional System हैं आपके, अब मैं आपको ये दोनों ही सिस्टम से बता देता हूँ, ठीक है, एक साथ ही बता देता हूँ, दोनों की दोनों सिस्टम, Align System में क्या होता है, और Unit Direction System में क्या होता है, पर एक बात तो Fact है, ये दोनों की दोनों क्या है, ये पदितियां है, जिससे हम Dimensions को क्या कर सकते हैं, पहले इस कर सकते हैं, मतलब Dimensions को बना सकते हैं, एक एक ये जो पदिती है, इसमें क्या होता है, कि आपको बाके सारी चीजे करनी पड़ती है, जिससे मेरे को यहां से यहां तक यह लंबाई दिखानी है, तो मैं क्या करूँगा सबसे पहले तो Extence Line खेचूँगा इस तरीके से, ठीक है, चलिए थोड़ा से इसको Complicated करता है, इ अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इस पूरे का Dimensioning पहले इस कर रहा हूँ, मतलब पूरे की Dimensioning लिख रहा हूँ मैं इसके अंदर, तो सबसे पहले तो मैं इसको Center ही कर लेता हूँ, जैसे माल लिया कि Center यहां से यहां तक का Center का जो यह Length है, यह Length मैने माल लिया कितनी, मैंने म क्या होंगा? एक extends line खेचूँगा, इधर से एक extends line ले क्या होंगा, और फिर इसके अंदर क्या बनाऊँगा? diamonds line, diamonds line बनाने के बाद में क्या बनाऊँगा? arrowhead, और यहाँ पर मैं लिख दूँगा कितना, कितना लिया आपने? बीस, है ना? तो 20 लिख दिया है मैंने, ठीक है? गाईज इससे पहले में आपके एक चीज और बता दे, दो छोटी सी चीज है, वो यह है कि diamonds ring जो है ना, ड्राइंग, इंजिनेरिंग ड्राइंग के अंदर जब आपन diamonds ring करते हैं, तो उसमें अपना मैं जो रहता है, बाई दे से मैंन सन्या किया जाए, कि बाई especially ये करो, तब तक आप मापो को लीजिए किसमें mm में, मिली मेटर के अंदर, ठीक है ना? मिली मेटर में आप मापो को लिया करो, और इसी के लिए क्या करते हैं, जब अपन ड्राइंग की seat बनाएंगे, तो ड्राइंग की seat में seat के right down की तर all dimensions are in mm, ठीक है? all dimensions are in mm, तो ये line लिखने के बाद में अपने को बाकी के जितने भी object है, वहाँ पे आपको अलग से mm हर जगे, हर जगे mm लिखने की जरूरत नहीं होती है, तो मैंने यहाँ पे लिख लिए 20 mm, और इसी प्रिकार से जिसमें यहाँ से लिकर के और यहाँ तक का यह जो center की length है, यह वाली, यह ले लेते हैं, चलिए, यह मैंने ले ली कितनी, मालो यह मैंने ले ली कितनी, 30 ले ली, 30, ठीक है? और यहाँ से यहाँ तक की जो है, यह मैंने जो length है, यह मैंने length ले ली, यह actions line इधर ले क्या आया, यहाँ की सीद में इधर ले क्या आया, और यह सपोच करो, मैंने ले लिकितनी 10 mm, ठीक है? और यह completely जो है, complete यहां से लेकि यहां तक जो है आपकी, यह सपोच करो, आपके पास में हैं कितनी 50 mm, ओकि गाइस? और इसी प्रकार से ही, जैसे यह 30 mm है, इसके बाद में 30 mm के बाद में यहां से यहां तक का यह जो ब्लोक है, ये ब्लोक मेरे माल लिया, कितने का है, ये 30 का है, तो ये भी आप 30 का है, माल लिजिए, ये भी कितने का माल लिया, 30 mm का, और उपर का भी आपने कितने का माल लिया, लगबग, ये भी आपने माल लिया, 30 mm का, ठीक है, अच्छा जी, सारी dimensions नपन ने लिख ली, फिर लिख ली, तो align system का क्या महतर रहा वो मैं आपको चीज समझाता हूँ align system में जभी भी आप map को लिखोगे dimensions को palace करोगे तो important चीज आपकी ये रहेगी कि नाप किस तरी किसे लिखी है वो देखे आप dimension line के 90 degree पर नाप लिखी हुई है पचास को देखो किस तरी के से लिखाओ है मैंने, 10 को कैसे लिखाओ है 20 को कैसे लिखाओ है, ठीक है पहली बात तो ये, और दूसरी बात जो vertical line पर लिखी जा रहे हैं, जैसे ये वाली जो है ये मैंने कैसे लिखी हैं देखो guys इस तरीके से लिखा है, 30 इस तरीके से लिखा है, है ना, मैं चाहता तो इस 30 को यहाँ ऐसे की बजाए यू भी तो लिख सकता था, 30, ऐसे भी लिख सकता था, है ना, लेकिन मैंने लिखा कैसे, मैंने इसको इस तरीके से लिखा, तो यह जो है लिखने का जो तरीका है, ड्राइंग के उपर, यू पर सकते हैं left से right की तरफ, ठीक है ना, right से left की तरफ, ठीक है, चलिए, अब ये तो था आपका align system, ये कौन से system था, align system, हिंदी में बोलेंगे इसको sunday के पदिती, ठीक है, second जो है अपना, वो है आपका क्या, unidirectional system, बाकी चीजे सेम है, template भी आपका, इसको template बोल रहा हू मैं, object बोल दो, template बोल दो, ये जो आपका, जो object है, या template जो है, इसको मैं, unidirectional system में लिखता हूँ, तो किस तरीके से लिखा जायाएगा, guys, अंतर के ओल इतना आएगा, कि यहाँ पर जो map आपने, dimension line के ऊपर लिखी थी ना, है ना, और इधर की तरफ, इस तरीके से unidirectional system के अंदर, कौन सा वाला है, ये unidirectional system, एक दिस ये जो पदिती है, इसमें आपको क्या करना है, कि जितनी भी आप map लिखोगे, जैसे यहाँ से आँ तक आपको show करनी है, कितनी, 50 mm, तो 50 mm आप कैसे लिखोगे, पहले तो कैसे लिखे रहे थे, इस तरीके से लिखे रह लेकिन अभी अंतर आ जायेगा इसके अंदर, वो अंतर क्या है, वो ये है, पहले तो ये कहची आप, इधर से ये actions line लईए, ये आपका arrowhead बनाईए, इधर से arrowhead बनाईए, और बीच में जो है, diamonds line आपकी जो है, बीच में, बीच में से खाली छोड़िए, और यहाँ पे लि ठीक है, इसी तरीके से जिसे यहाँ पे मेरे को 20 लिखना है, है ना, अब marker board के आप से यहाँ पे 20 भी ठीक से नहीं लिखा जा रहा तो मैं इसको मैं क्या करूंगा, ये 20 ये हो गया, ठीक है, और इसी तरीके से यहाँ पे लिखा जाना है, कितना 10 लिखा जाना है, तो ये 10 मतलब के मतलब कहने का यह हुआ कि डिमेंट्सन लाइन को बीच में से तोड़ करके माप लिखने का जो तरीका है न वो आपका एक दिस्य पनेती के अंतरगत आता है ठीक है और रही बात खड़ी माप को की तो खड़ी माप देखी किस तरीक है कि अंदर इसमें जैसे यहाँ पर है आपका 30 का था ये भी 30 था ये भी 30 था देखिए काई ये arrowhead बनाए है मैंने इसको देखिया कि अब यहाँ पर मैं कैसे लिखूँगा माप तो सेम ही है ना तो ये 30 मैं यहाँ पर ऐसे लिखूँगा ये 30 ऐसे लिखूँगा ये वाला 30 आपका ऐसे लिखा जाएगा ठीक है और रही बात इसकी देखो सरकिल को मैंने पैलेस नहीं किया दोनों जगे के उपर तो सरकिल को अपन यहाँ पर पैलेस कर देते हैं ये ड्राइंग से थोड़ा से भार भार लेके जाते हैं इसको और यहाँ पर लिख देते हैं डायमीटर 10 आपका ये डायमीटर को पैलेस करने का तरीका है इस तरीके से यहाँ पर भी लिख देते हैं डायमीटर 10 आपके इस तरीके से यूज आ रही है न ये तो ये जो एंगल बनता है न लीडर लाइन का ये 45 डिगरी बनता है कौन सी वाली का लीडर लाइन का ये जो एंगल बनता है ये 45 डिगरी का बनता है ये चीज आपको माइन में रखनी चीए ये कितने का एंगल बना रही है यहाँ से ये 45 डिगरी का एंगल बनाती है ठीक है न गाइस तो ये डायमेंशनिंग पैलेस करने के आपके दो तरीके से तो इसके अंदर में आपको MAN-MAN ही बता रहा हूं जैसे पहला है आपका chain dimensi chain chain dimensi頭 plastic chain damit मैं आपका इक figure बनाके बता देता हूं जैसे मालों यह मेरे पासल में एक aobsIEV है एक figure है ठीक है तो chain dimensi निवे क्या है जैसा इसाहित इसानओ माया चैन, जो डाइमेंस जो है, डाइमेंस लाइन जो है आपकी, वो चैन के रूप में जुड़ती है चैन के रूप में कैसे जुड़ेंगी बताता हूँ आपको जैसे यहां से यहां तक की जो डाइमेंस हैं, मालो यह है 10 25 mm, ठीक है यहां से यहां तक की जो diamond chain है यह है मालो 15 mm और यह diamond chain है आपके कितनी 10 mm तो देखें गाइस यह chain की रूप में जुड़ गई ना इसलिए इसको नाम क्या दिया गया chain diamond signing ठीक है अच्छा जी इसी तरीके से एक होती है आपकी parallel diamond signing parallel diamond signing क्या है समांतर बोलते हैं इसको समांतर विमांकर में क्या होता है कि जैसे मैं इसी को आपको समांतर की रूप में बता देता हूँ समांतर में क्या होता है कि चलो दुबारा बना देता है इसको जिसे यहां से यहां तक की नाप आपने दिखाई कितनी यह बताई आपने कितनी 25 mm ठीक है और 25 के बाद में देखो यहां से यहां तक की नाप कितनी हो गई 25 और 15, 40 तो यह मैंने यहां से यहां तक की लिखी 40 mm फिर next मैंने लिखी पूरी complete कितनी हो गई विया चालीस पुर दैस, पचास तो ये जो लिखने का तरीका है डाइमेंसन को एक दूसरे के पैरिलल है ना समांतर समांतर है न ये लाइने देखो डाइमेंसन लाइन जो है एक दूसरे के समांतर समांतर है तो ये है आपका पैरिलल डाइमेंसनिंग इसी प्रकार से तीसरा है आपका Progressive Dimensioning Progressive Dimensioning Progressive Dimensioning में क्या है गाईज कि इसमें क्या datum से start हो जाते हैं आपकी किस से start होते हैं आपकी datum से तो इसको देखिए आप Progressive Dimensioning में क्या है Progress का मतलब क्या होते है भड़त करना, बड़ उतरी करना किसी भी चीज में increment करना, increase करना, progressive dimension में अपने को एक तो लेनी पड़ती है, क्या datum line, जैसे मैंने यह datum line ले ली, उसके बाद में यहां से यहां तक की length कितनी थी आपकी, देख के बता सकते हो, आप 25 थी, तो मैंने कितनी लिख दी, 25 लिख दी, ठीक है, अब यहां, जैसे इस इतना लिखा, 40, अब next, ठीक है, total कितने की हो गई यह, यहां पर थोड़ा से, I think, गलत कर दिया है, अपने, 25 से 30, 40, 50 हो रहा है, पूरा, ठीक है, 40 और 10, 50, 25, 40 और यह हो गया आपका, 50, देखो, progressive जो dimension में है, इसमें विसेस बात यह है आपकी, यह यहां पर 0 पर स्ठाट व यहां थे कितनी है, 50, 50, यहां पर देखो, जो तीर के निसान है, arrowhead जो है आपके, यह arrowhead एक तरफ ही है, दोनों तरफ तो नहीं है न, बाकियों की तरह है, ठीक है, तो यह है आपका progressive dimensioning, और गई, इसी तरीके से इनको combine करके भी बना दिया जाता है, जैसे chain और parallel को मैं एक सा comment करे, channel को subscribe करे, और साथ ही साथ bell button को दबाना ना भूले, thank you.